Ayush, Ayurvedic, योग और प्राकृतिक चिकित्सा, Unani, Siddha और Homeopathy Industry में Top Business Opportunities. Ayurvedic औषधि मैन्युफैक्चरिंग यूनिट। Ayurvedic चिकित्सा की अत्यधिक मांग है। भारत में 70 प्रतिशत से अधिक परिवार प्रति माह कम से कम एक Ayurvedic उत्पाद का उपयोग करते हैं। Ayurvedic औषधि मैन्युफैक्चरिंग यूनिट शुरू करना एक आकर्षक बिजनेस अपॉर्चुनिटी हो सकती है। 2026 तक उद्योग के 14.9 बिलियन डॉलर तक पहुंचने का अनुमान है। Ayurvedic औषधि मार्केटिंग कंपनी। यदि आपके पास मैन्युफैक्चरिंग यूनिट के लिए बजट नहीं है तो Ayurvedic medicine मार्केटिंग कंपनी शुरू करने पर विचार करें। आपको दवा से संबंधित किसी भी लाइसेंस की आवश्यकता नहीं होगी। बस अपनी कंपनी पंजीकृत करें और जीएसटी नंबर प्राप्त करें और थर्ड पार्टी मैन्युफैक्चरिंग से अपने प्रोडक्ट्स बनवाकर बिजनेस शुरू करें। Ayurvedic औषधि होलसेल और डिस्ट्रीब्यूशन बिजनेस। Ayurvedic दवाओं का होलसेल और डिस्ट्रीब्यूशन एक और लाभदायक बिजनेस है। आप बड़ी Ayurvedic कंपनियों के साथ साझेदारी कर सकते हैं या छोटे खिलाड़ियों के साथ शुरुआत कर सकते हैं। वितरकों और थोक विक्रेताओं के लिए लाभ मार्जिन 8 प्रतिशत से 60 प्रतिशत तक होता है। Ayurvedic चिकित्सा रिटेल फार्मेसी स्टोर। Ayurvedic दवा खुदरा फार्मेसी स्टोर स्थापित करना एक बढ़िया विकल्प है। किसी ड्रग लाइसेंस की आवश्यकता नहीं है, बस एक प्राइम लोकेशन ढूंढें और Ayurvedic दवाएं बेचना शुरू करें। आप इन्हें अपने क्षेत्र के वितरकों या थोक विक्रेताओं से खरीद सकते हैं। Ayurvedic चिकित्सा फ्रेंचाइज बिजनेस। Ayurvedic दवा कंपनी के साथ फ्रेंचाइजिंग आपको एक विशेष क्षेत्र में विशेष अधिकार प्रदान करती है। आप एक रिटेल आउटलेट खोल सकते हैं या डिस्ट्रीब्यूशन और मार्केटिंग के बेसिस पर काम कर सकते हैं। फ्रेंचाइज मॉडल अधिक स्वतंत्रता और उच्च लाभ की संभावना प्रदान करता है। Ayurvedic, Unani और Siddha मेडिसिन्स की ऑनलाइन बिक्री। ई कॉमर्स फल फूल रहा है और एएसयू, Ayurvedic, Siddha और Unani दवाओं को ऑनलाइन बेचने का चलन बढ़ रहा है। आप अपनी खुद की वेबसाइट से बेच सकते हैं या मौजूदा ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पर सेलर अकाउंट बनाकर बेच सकते हैं। स्टार्ट करने के लिए एक जीएसटी नंबर और पैन की जरूरत होगी। योग कक्षाएं। स्वास्थ्य और फिटनेस के बारे में बढ़ती जागरूकता के साथ अपनी खुद की योग कक्षाएं शुरू करना एक लाभदायक बिजनेस हो सकता है। बढ़ती मांग को पूरा करने के लिए योग आसन और अन्य व्यायाम सिखाएं। प्राकृतिक चिकित्सा केंद्र। प्राकृतिक चिकित्सा केंद्र भी अच्छा विकल्प है। प्राकृतिक चिकित्सा केंद्र स्थापित करने के लिए पंजीकरण और विभिन्न लाइसेंस की आवश्यकता होती है। योग्य कर्मचारी आवश्यक हैं। स्थानीय नियमों का अनुपालन सुनिश्चित करें। Unani मेडिसिन मैन्युफैक्चरिंग यूनिट। प्राचीन ग्रीस में उत्पन्न और अब भारत और एशिया के अन्य हिस्सों में प्रचलित Unani मेडिसिन की अच्छी मांग है।
आप व्यक्तिगत रूप से या आयुर्वेदिक चिकित्सा इकाई के साथ साथ यूनानी दवाओं के लिए एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट स्थापित कर सकते हैं। यूनानी मेडिसिन मार्केटिंग कंपनी। अपनी खुद की यूनानी मेडिसिन मार्केटिंग कंपनी शुरू करने के लिए आपको अपनी कंपनी पंजीकृत करनी होगी और जीएसटी नंबर प्राप्त करना होगा। आप यूनानी दवा मार्केटिंग कंपनी शुरू करके मार्जिन से अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। यूनानी चिकित्सा डिस्ट्रीब्यूशन और होलसेल बिजनेस। यूनानी दवा कंपनियों के साथ साझेदारी करके यूनानी दवाओं का डिस्ट्रीब्यूशन और होलसेल शुरू करें। डिमांड को पूरा करने के लिए अपना स्वयं का होलसेल और डिस्ट्रीब्यूशन बिजनेस शुरू करें। यूनानी दवा खुदरा फार्मेसी स्टोर। अच्छी बिक्री क्षमता वाला स्थान चुनें और यूनानी दवाओं के लिए एक रिटेल फार्मेसी स्टोर स्थापित करें। अपने क्षेत्र में वितरकों और थोक विक्रेताओं से दवाएं खरीदें। Siddha मेडिसिन मैन्युफैक्चरिंग यूनिट। दक्षिण भारत में उत्पन्न होने वाली सिद्धा चिकित्सा आयुष मंत्रालय द्वारा विनियमित है। आयुष विभाग से सिद्धा औषधि निर्माण लाइसेंस लेकर सिद्धा मेडिसिन की मैन्युफैक्चरिंग यूनिट स्थापित करें। Siddha medicine marketing company. Siddha medicine marketing company शुरू करें, अपनी कंपनी पंजीकृत करें, एक जीएसटी नंबर प्राप्त करें और थर्ड पार्टी मैन्युफैक्चरिंग के लिए सिद्धा मेडिसिन मैन्युफैक्चरिंग कंपनियों से संपर्क करें। सिद्धा मेडिसिन डिस्ट्रीब्यूशन और होलसेल बिजनेस। सिद्धा दवा कंपनियों के साथ साझेदारी करके सिद्धा दवाओं का वितरण और थोक बिक्री शुरू करें। मांग को पूरा करने के लिए अपना स्वयं का होलसेल और डिस्ट्रीब्यूशन बिजनेस शुरू करें। Siddha medicine retail pharmacy store. अच्छी बिक्री क्षमता वाले स्थान पर सिद्धा दवाओं के लिए एक रिटेल फार्मेसी स्टोर स्थापित करें। अपने क्षेत्र के डिस्ट्रीब्यूटर्स और थोक विक्रेताओं से दवाएं प्राप्त करें। homeopathic दवा निर्माण इकाई। homeopathic दवाओं को मैन्युफैक्चरिंग, डिस्ट्रीब्यूशन और रिटेल सहित सभी चरणों में रेगुलेट किया जाता है। आयुष विभाग से homeopathic दवा निर्माण लाइसेंस प्राप्त करके मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस शुरू करें। Homeopathic medicine marketing company. थोक लाइसेंस प्राप्त करके एक homeopathic दवा मार्केटिंग कंपनी शुरू करें। अपनी कंपनी पंजीकृत करें और homeopathic दवाओं की मार्केटिंग और डिस्ट्रीब्यूशन शुरू करें। homeopathic चिकित्सा डिस्ट्रीब्यूशन और होलसेल बिजनेस। homeopathic दवाओं के लिए अपना स्वयं का डिस्ट्रीब्यूशन और होलसेल व्यवसाय शुरू करें। homeopathic दवाओं को थोक में बेचने के लाइसेंस की आवश्यकता होगी। homeopathic दवा खुदरा फार्मेसी स्टोर। homeopathic दवाओं के लिए एक रिटेल फार्मेसी स्टोर स्थापित करें। homeopathic दवाओं को रिटेल में बेचने के लाइसेंस की आवश्यकता होगी। आयुष clinic. एक आयुष clinic स्थापित करें। इसके लिए आपको प्रासंगिक योग्यता और राज्य परिषद के साथ पंजीकरण की आवश्यकता है। आयुष कंसल्टेंसी फर्म कंपनी। आप अपना कंसल्टेंसी व्यवसाय स्थापित कर सकते हैं और अपने ज्ञान और विशेषज्ञता को साझा करके अच्छी कमाई कर सकते हैं।
जड़ी बूटियों की खेती। जड़ी बूटियों की खेती एक अच्छा व्यवसाय विकल्प है। आप पारंपरिक खेती की तुलना में काफी बेहतर आय अर्जित कर सकते हैं। कच्चा माल एवं जड़ी बूटियां आपूर्तिकर्ता व्यवसाय। उत्पादकों से जड़ी बूटियां खरीदें और ayush निर्माताओं को आपूर्ति करें। हर्बल एक्सट्रैक्ट आपूर्तिकर्ता और निर्माता। हर्बल एक्सट्रैक्ट निकालकर ayush निर्माताओं को उसको सप्लाई का बिजनेस शुरू करें। ayush निर्माताओं के लिए प्रिंटिंग पैकेजिंग सामग्री निर्माता और आपूर्तिकर्ता। अपना खुद का पैकेजिंग प्रिंटिंग प्लांट स्थापित करें और ayush निर्माताओं को पैकेजिंग सामग्री की आपूर्ति करें। ayush पर्यटन। ayush पर्यटन एक तेजी से बढ़ता हुआ क्षेत्र है। आप ayush उपचार प्रदान करके या ayush पर्यटकों के लिए पर्यटन पैकेज बनाकर इस क्षेत्र में प्रवेश कर सकते हैं। हमें उम्मीद है कि यह जानकारी आपके लिए उपयोगी होगी।